हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं वेदांत और वेलकम है आपका technovedant चैनल में। मैंने लास्ट ये वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको यूट्यूब से रिलेटेड कुछ सेटिंग्स बताई थी, कुछ टिप्स दिए थे और आज का वीडियो मैं इसी टॉपिक पे बना रहा हूं कि आप अपनी वॉइस को एक प्रोफेशनल वॉइस में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। एक सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू आप अपनी वॉइस को काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। इस टॉपिक पे मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। आप यूट्यूब के सर्च बार में लिखेंगे ऑडेसिटी technovedant. आप ये जो वीडियो देख रहे हैं, इस वीडियो को देख के आप सेटिंग्स को सीख सकते हैं। आज के वीडियो में मैं आपको कुछ एडवांस चीजें बताऊंगा, एडवांस सॉफ्टवेयर बताऊंगा जिससे आपकी आवाज़ काफ़ी अच्छी हो जाएगी। आप चाहे तो अपनी वॉइस में कोई भी सॉन्ग भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और यूट्यूब के वीडियोस में आपकी वॉइस क्लियर होना बहुत ज़रूरी होती है। और फ्रेंड्स, अगर आपकी वॉइस अच्छी है तो आप पॉडकास्ट को भी यूज़ कर सकते हैं। तो अपनी आवाज़ को आप कैसे इंप्रूव करेंगे, प्रोफेशनल वे में कैसे लेके आएंगे, और वही सारी चीज़ें मैं आज के वीडियो में बताऊंगा। पर उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आता रहता हूँ। आप मेरी प्लेलिस्ट में जा सकते हो चैनल की, वहाँ पे आपको काफ़ी सारे वीडियोस मिलेंगे, काफ़ी टॉपिक्स मिलेंगे जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।
मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको अपनी इस ब्लॉग का लिंक दे दूंगा, जिसके ऊपर आप क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज में आएंगे। यहाँ से आपने पेज को थोड़ा सा नीचे करना है। यहाँ पे आपको पांच सॉफ्टवेयर दिखेंगे, आपने इन्हें वन बाय वन डाउनलोड करना है। इस पे मैंने टाइमर सेट करा हुआ है, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं उनको ज़रूर पता होगा, पर जो मेरे न्यू सब्सक्राइबर हैं, मैं एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ जिससे आपको आइडिया हो जाएगा। क्लिक here के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आपका टाइमर फिनिश होगा, ये कॉर्नर में डाउनलोड का बटन है, यहाँ पे क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। फ्रेंड्स, आपको ये पांचों सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने हैं। मैं आपको इंस्टॉल करके बताऊंगा कि आपने इसको यूज़ कैसे करना है। ऑडेसिटी के ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओके करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आप नेक्स्ट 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 करते रहेंगे और लास्ट में जो इंस्टॉल आया उस पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपने नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आप इसे अनटिक कर देंगे और यहाँ पे आप फिनिश के ऊपर क्लिक करेंगे। अब सेकंड सॉफ्टवेयर को आपने डाउनलोड करना है, इस पर आप डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो इंस्टॉल लिखा है इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे देखेंगे मेरे पास एक पॉपअप मैसेज आ गया, इंस्टॉलेशन कंप्लीट सक्सेसफुली, और यहाँ पे नीचे लिखा है कि आपको अपना सिस्टम रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो एक बार मैं इसको ओके करके रीस्टार्ट करूंगा, फिर आपको नेक्स्ट स्टेप बताऊंगा। सिस्टम रीस्टार्ट होने के बाद आपने वॉइस मीटर के ड्राइवर को भी इंस्टॉल करना है। आपके सिस्टम में विनरार होना बहुत ज़रूरी है। विनरार होगा उसके बाद आपने इसे राइट क्लिक करके ओपन करना है। आप देखेंगे यहाँ पे दो आपको सेटअप फाइल दिख रही है। अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम 32 बिट है तो आपने इस फाइल को इंस्टॉल करना है। अगर आपका 64 बिट है तो आप इसको इंस्टॉल करेंगे। अब आपने कैसे चेक करना है कि आपका 32 बिट है या फिर 64। माई कंप्यूटर के ऊपर आपने राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज में जाना है, 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम, आपको यहाँ से अपना ऑपरेटिंग सिस्टम चेक करना है। उसके बाद जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है आपने इस फाइल पे क्लिक करके ड्राइवर को इंस्टॉल करना है।
आपके पास एक एरर का पॉपअप मैसेज आया था, उससे आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका ये ड्राइवर यहाँ से इंस्टॉल हो चुका है। ड्राइवर इंस्टॉल करने के बाद आपको वॉइस मीटर जो भी एप्लीकेशन हमने डाउनलोड करी थी उसको आपने यहाँ से ओपन करना है। आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है हार्डवेयर इनपुट और इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको अपने माइक को सिलेक्ट करना है। जो भी आपके सिस्टम का माइक है आप उसको यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे मेन्यू का बटन है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद ये जो लोड सेटिंग्स देख रहे हैं इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और जहाँ पे भी आपने सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करा था उसमें फोर्थ नंबर की जो फाइल है एक्सएमएल फाइल, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपकी जो ऑडियो की सेटिंग्स है बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर सेट हो जाएगी। यहाँ जो ए वन लिखा हुआ है आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपने अपने ऑडियो को सिलेक्ट करना है और कौन सा सिलेक्ट करेंगे जो आपने यहाँ पे करा था, जैसे मेरे केस में है साइरस लॉजिक, तो मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट करूँगा। यहाँ से फ्रेंड्स अब आप देखेंगे मेरे जो बार है वो काम करने लग गए। अब यहाँ से आपको अपना ऑडेसिटी ओपन करना है। ऑडेसिटी ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपने यहाँ पे माइक को सिलेक्ट करना है। आप ये जो माइक का आइकन देख रहे हैं यहाँ पे आप सेम वही माइक को सिलेक्ट करेंगे जो आपने वॉइस मीटर के अंदर करा था। अगर किसी भी रीज़न से ये वॉइस मीटर के बाहर ऊपर नीचे नहीं हो रहे आपके बोलने से, तो आप सबसे नीचे ये जो ऑप्शन देख रहे हैं स्पीकर की, इसके ऊपर आपने राइट क्लिक करना है, साउंड्स में जाना है और यहाँ से आप रिकॉर्डिंग में जाएंगे और बाय डिफ़ॉल्ट जो आपका माइक है आप देखेंगे यहाँ पे भी मेरा बार अप एंड डाउन हो रहा है। इसके ऊपर आपने राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ में जाना है और यहाँ पे लिखा है लेवल्स, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। अगर आपका ये पूरा डाउन है तो आपने इसको होल्ड करके पूरा ओपन करना है। अगर ये ऑलरेडी 100 पे ही सेट है तो आपकी रिकॉर्डिंग ठीक होगी। तो यहाँ से आप अपने वॉल्यूम को सेट कर सकते हो। अब यहाँ से फ्रेंड्स जो मैंने लास्ट सॉफ्टवेयर आपको दिया था उसको आपने यहाँ से ओपन करना है और उसको भी आप यहाँ से इंस्टॉल कर लोगे। सबसे नीचे लिखा हुआ है नेक्स्ट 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 और उसके बाद इंस्टॉल के ऊपर आपने क्लिक करना है और उसके बाद आप इसे फिनिश कर देंगे। यहाँ से आप सारे सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर चुके हैं। अब फ्रेंड्स आपको मैं बताता हूँ आपने इसको यूज़ कैसे करना है। आपने ऑडेसिटी में जाना है, यहाँ पे लिखा हुआ है इफेक्ट्स, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और सबसे ऊपर ऐड एंड रिमूव प्लगइन की जो ऑप्शन देख रहे हैं इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और आप देख रहे हैं ये ऑटो ट्यून लिखा है जिसको अभी अभी हमने इंस्टॉल करा है। इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और आपने इसको यहाँ से एनेबल कर देना है। एनेबल करने के बाद आप देखेंगे ये एनेबल्ड हो चुका है। उसके बाद आप इसको ओके करेंगे। अब यहाँ से आप रिकॉर्ड का बटन प्रेस करेंगे और जो भी आप बोल रहे हैं फ्रेंड्स वो सारी चीज़ें यहाँ पे रिकॉर्ड हो रही है और यहाँ से आपने इसको स्टॉप करना है। अब मैं आपको एक बार प्ले करके सुनाता हूँ।
का बटन प्रेस करेंगे और जो भी आप बोल रहे हैं फ्रेंड्स वो सारी चीज़ें यहाँ पे रिकॉर्ड हो रही है।
इसके बाद आपने इस एरिया में डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने से ये सिलेक्ट हो गया।
आपने इफेक्ट में जाना है और आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है ऑटो ट्यून, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। इसके अंदर बाय डिफॉल्ट सारी सेटिंग्स है। अगर आपको फिर भी कुछ चेंजेस करने हैं तो यहाँ से आप अपना एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, नहीं तो आपने सिंपल यहाँ पे अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपने इसको क्लोज करना है। उसके बाद फिर से आपने इफेक्ट में जाना है और आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है नॉर्मलाइज, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ से कोई भी चेंजेस नहीं करने, आप इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद फिर से आपको इफेक्ट में जाना है और यहाँ पे लिखा हुआ है कंप्रेसर, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी सेम सेटिंग्स ऐसे ही रहने देंगे और उसके बाद आपने ओके करना है। उसके बाद फिर से इफेक्ट्स में आएंगे, इक्वलाइजेशन में आएंगे और यहाँ पे लिखा हुआ है बेस बूस्ट, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और ओके करना है। फिर से इफेक्ट के अंदर जाने के बाद आप इक्वलाइजेशन में आएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है ट्राइबल बूस्ट और यहाँ से आपने एक पॉइंट इसको नीचे कर देना है और उसके बाद आप ओके करेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपने इसको थोड़ा सा जूम करना है और उसके बाद आप ये जो सेंटर में देख रहे हैं यहाँ पे जो नॉइज़ आ रही है, आपने इफेक्ट में जाना है, नॉइज़ रिडक्शन में जाना है और गेट नॉइज़ प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप डबल क्लिक करेंगे और इसके बाद आपने नॉइज़ रिडक्शन में दोबारा जाना है और ओके के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। आपकी जो नॉइज़ थी यहाँ से वो पूरी रिमूव हो चुकी है। उसके बाद आपने फिर से इफेक्ट में आना है और यहाँ पे लिखा हुआ है रिवर्ब, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ से फ्रेंड्स आपको सेम यही सेटिंग करनी है। चाहे तो आप इस वीडियो को पॉज करके आप ये सारे नंबर्स को अपने यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। सब कुछ कंप्लीट करने के बाद आपने इसको ओके करना है। और उसके बाद अगर आप यहाँ से इसके वॉल्यूम को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप यहाँ से इसको कर सकते हैं। और इसको आप कैसे सेव करेंगे मैं आपको वो भी बता देता हूँ। आपने फाइल में जाना है, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सपोर्ट, चाहे तो आप इसे वेव फॉर्मेट में सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर एम पी थ्री में। पर एम पी थ्री में आप जब सिलेक्ट करेंगे तो आपको एक सॉफ्टवेयर फिर से डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद आप जहाँ पे भी फाइल को सेव करना चाहते हैं वहाँ पे उसका पाथ देंगे और सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोड, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। और यहाँ पे लिखा हुआ है लेम इंस्टॉलेशन सेक्शन, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। अगर आपकी विंडोज़ है, मैक और लाइनक्स के लिए भी यहाँ पे ऑप्शन दे रखी है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देखेंगे डाउनलोड पेज लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। और यहाँ पे लिखा हुआ है विंडोज़ ई एक्स ई फाइल, इस फाइल को आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड होने के बाद जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपने नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट, नेक्स्ट और उसके बाद आप इंस्टॉल करेंगे और फिनिश। इसके बाद आप इसे एम पी थ्री फॉर्मेट में भी बड़े आराम से सेव कर सकते हैं। अब मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ से मैंने अपने पाथ को सिलेक्ट करा और उसके बाद मैंने सेव करा और आप देखेंगे ये फाइल मेरी सेव हो चुकी है। ये मेरी एम पी थ्री फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। अब मैं प्ले करके आपको सुनाता हूँ।
का बटन प्रेस करेंगे और जो भी आप बोल रहे हैं फ्रेंड्स वो सारी चीज़ें यहाँ पे रिकॉर्ड हो रही है। फ्रेंड्स मैं एक चीज़ आपको क्लियर करना चाहता हूँ, ये मेरी पर्सनल सेटिंग है जो मुझे वॉइस पे पसंद आई है। मे बी आपकी सेटिंग कोई और हो सकती है, आपको ये सेटिंग हो सकता है ना पसंद आए, सबकी चॉइस एक जैसी नहीं होती।
वॉइस मीटर में जाके आप कुछ चेंजेस कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी कुछ समझ नहीं आ रहा और आप चाहते ही नहीं इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करना, तो जितने भी मैंने सॉफ्टवेयर आपसे इंस्टॉल करवाया है आप सबको अनइंस्टॉल करके ऑडेसिटी को फिर से इंस्टॉल करिए। और जो मैंने इससे पहले वीडियो बनाया था आप वो सेटिंग को ट्राई कर सकते हैं। मैं फिर बता रहा हूँ फ्रेंड्स, ये मेरी अपनी पर्सनल चॉइस थी सेटिंग की, मे बी शायद आपको ना पसंद आए तो आप चेंजेस कर सकते हैं अपने हिसाब से। I hope friend आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा, इसे लाइक और शेयर जरूर करें। मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता रहता हूं, तो इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं आपको फिर जरूर मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Where are you now? Atlantis, under the sea. Where are you now?